दोस्तों नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। न्यूज़ क्लिक के कार्यक्रम न्यूज मंथन के साथ मैं उर्मिलेश। दोस्तों, एक सवाल चुनाव आयोग के बारे में उठाया जा रहा है और ये तब से ज्यादा शिद्दत के साथ उठाया जा रहा है जब से हिमाचल के मतदान का, हिमाचल के चुनाव कार्यक्रम का ऐलान हुआ है। 14 अक्टूबर 14 अक्टूबर को हिमाचल की अड़सठ सीटों के लिए चुनाव की घोषणा आयोग ने की और एक बार फिर पिछले कई वर्षों से जैसा होता आ रहा है, चुनाव आयोग को लेकर सवाल उठ गया कि आखिर क्या वजह है कि हिमाचल के चुनाव अगर पोलिंग जो है 12 नवंबर को होगी तो 8 दिसंबर को मतगणना का समय तय किया गया है। यानी 12 नवंबर से हिमाचल की जनता को इंतजार करना पड़ेगा अपने नतीजों को जानने का 8 दिसंबर, यानी करीब करीब 26-27 दिन। क्यों इंतजार करना पड़ेगा? क्योंकि गुजरात के चुनाव का, जो विधानसभा का चुनाव होगा, उसका नतीजा भी 8 दिसंबर को ही आना चाहिए, अंदाज लगाया जा रहा है। क्यों? क्योंकि गुजरात के चुनाव का कार्यक्रम 14 तारीख को, 14 अक्टूबर को हमारे निर्वाचन आयोग ने घोषित ही नहीं किया। अब आमतौर पे लोगों का सोचना है, और जैसा पहले होता रहा है, कि अगर नवंबर दिसंबर में ही चुनाव होना है, हिमाचल विधानसभा का जैसे कार्यकाल 8 जनवरी 2023 तक है, गुजरात विधानसभा का कार्यकाल कब तक है? 18 फरवरी 2023 तक है। तो अगर इतने ही का फर्क है तो चुनाव एक साथ क्यों नहीं, चुनाव अलग-अलग क्यों कराए जा रहे हैं? इतना सारा खर्च बढ़ेगा, इतनी सारी तबालत होगी, इतनी सारी मुश्किलें खड़ी होंगी, election commision लगातार इन्वॉल्व रहेगा, एडमिनिस्ट्रेशन लगातार इन्वॉल्व रहेगा, राजनीतिक दलों की जो सक्रियता है गवर्नेंस को छोड़कर, राज्य को, राज्य के और जनता के हित में काम करने को छोड़कर इलेक्शन में बजी रहेगी। तो आखिर इलेक्शन साथ-साथ क्यों नहीं हो रहे हैं जब फर्क ज्यादा नहीं है? तो गुजरात का चुनाव जब कभी घोषित होगा, यानी 10 दिन के बाद, 15 दिन के बाद, तो 8 तारीख को उसका भी रिजल्ट आएगा। इसलिए हिमाचल की जनता को भी इंतजार करना पड़ेगा।
यानी जिस दिन हिमाचल में मतदान हो रहा होगा उस दिन भी भारत के टेलीविजन चैनलों पर जो बड़ी पार्टियों के नेता हैं उनका चुनाव प्रचार चल रहा होगा। गुजरात में वो भाषण दे रहे होंगे और हिमाचल में पोलिंग हो रही होगी। चुनाव आयोग हिमाचल में मतदान से कुछ दिन पहले चुनाव प्रचार बंद कर देगा, लेकिन टेलीविजन पर चुनाव प्रचार चलता रहेगा। इस बारे में जब सवाल पूछा गया 14 अक्टूबर को निर्वाचन आयुक्तों से, तो मुख्य निर्वाचन आयुक्त ने कहा कि ये परंपरा का निर्वाह हम लोग कर रहे हैं। 2017 में भी ऐसा हुआ था, लेकिन भाई 2012 में तो ऐसा नहीं हुआ था, उसके पहले नहीं ऐसा हुआ था, बरसों बरस से ऐसा नहीं हो रहा था। तो आखिर क्या वजह है कि 2017 की परंपरा का आप निर्वाह करने की बात कर रहे हैं, लेकिन अतीत के जितने और चुनाव हैं उनकी परंपरा को छोड़ने का केवल आप काम कर रहे हैं। तो दोस्तों, ये जो गुजरात के चुनाव को विलंबित करना, उनको अनाउंस न करना, इसके बारे में विपक्ष का कहना है और आम लोगों के बीच में भी सवाल उठ रहा है कि क्या गुजरात में मौजूदा जो सत्ताधारी हैं इतने टाइट पोजीशन में हैं, इतनी मुश्किल में हैं कि उनको अभी और चुनावी ऐलान करने हैं, अभी और कुछ गाड़ियां चलानी हैं, अभी और कुछ नए नए वहां पर ऐलान करने हैं, लोगों को लुभाना है, लोगों को फुसलाना है, क्यों इतने दिन इंतजार करा रहे हैं? तो ये मैं समझता हूं कि भारत का जो निर्वाचन आयोग है, एक जमाने में इसकी बहुत साख थी, एक जमाने में सचमुच इसने अपने को स्वायत्त कर रखा था, ऑटोनॉमस। आज की स्थिति यह है कि कहने को तो ऑटोनॉमी है, लेकिन चुनाव आयोग सचमुच, जैसा अनेक लोग कह रहे हैं, कि सरकार की संस्था के तौर पे काम कर रहा है। ऐसा लगता है कि सरकार निर्देशित करती है और चुनाव आयोग उसके तहत काम करता है। पिछले दिनों हमने देखा कि पीएमओ ने आदेश देकर चुनाव के जो कमिश्नर लोग हैं उनको बुलाया, चुनाव के अधिकारियों को बुला लिया। अब ये तो पहले कभी नहीं सुना गया। तो एक टर्निंग पॉइंट जो election commision की हिस्ट्री में इंडिया में रहा है, वो रहा है टीएन शेषन का आना। टीएन शेषन जब इलेक्शन कमिश्नर बने, मुख्य इलेक्शन कमिश्नर, तो याद होगा आपको कि उस दरमियान उन्होंने election commision को एक बेहतर ढंग से काम करने वाली संस्था के रूप में तब्दील किया। निजी तौर पे मैंने टीएन शेषन के कार्यकाल को देखा था दोस्तों। मैं निजी तौर पे मानता हूं कि टीएन शेषन के अंदर भी बहुत सारी कमियां थीं, उन्होंने भी बहुत सारी गड़बड़ियां की होंगी, लेकिन उनका एक जो सबसे बड़ा अवदान है कि उन्होंने सरकार के निर्देशन के हिसाब से 100% काम करने से बिल्कुल इनकार कर दिया।
और election commision को एक इंडिपेंडेंट ऑटोनॉमस ऑर्गेनाइजेशन के रूप में उन्होंने काम करने की तरफ निर्देशित किया। ये एक बड़ा उनका अवदान था। उसके बाद लिंगदोह साहब आए और लिंगदोह साहब के भी कार्यकाल में बेहतर परफॉर्मेंस election commision की रही। बाद के दिनों में भी कई ऐसे कमिश्नर आए जिन्होंने परंपरा को बेहतर ढंग से निर्वाह उसका किया, कंप्रोमाइजेज भी कुछ किए, लेकिन कुल मिलाकर चलता रहा। लेकिन हाल के वर्षों में अगर इलेक्शन कमीशन का देखा जाए, इलेक्शन कमिश्नर का, कमिश्नर्स का, तो बहुत बुरा हाल रहा है। अशोक लवासा को तो इस्तीफा भी इसमें देकर जाना पड़ा, एशियन डेवलपमेंट बैंक में उपाध्यक्ष बनकर बहुत सारी कंट्रोवर्सी सामने आई। तो ऐसा लगता है कि मौजूदा election commision वाकई टीएन शेषन की जो एक महान परंपरा, उन्होंने जो एक कोशिश की थी, तमाम दबावों, तमाम तनाव और अपनी अपनी निजी कमजोरियों के बावजूद उन्होंने भी कुछ गलतियां की थी, समय-समय पर वो उजागर होती थी, कुछ खास दलों और नेताओं के को लेकर उनकी भी एक मुलायमियत थी, लेकिन इसके बावजूद जो एक बेहतर परफॉर्मेंस उनकी थी, election commision को चुस्त किया था, दुरुस्त किया था, कहीं ना कहीं वो प्रक्रिया पटरी से उतर गई है। क्रेडिबिलिटी, ऑब्जेक्टिविटी, एक निष्पक्ष एम्पायर का जो रोल है election commision, शायद वो खोता जा रहा है। बहुत सारे लोग सोचते हैं कि ये यूं ही हो रहा है। दोस्तों, मैं बार-बार कहता हूं कि ये संवैधानिक प्रश्न है। अगर चुनाव आयोग के सदस्य यानी चुनाव आयुक्तों का चयन गवर्नमेंट करेगी तो और क्या होगा, और क्या होगा? हमारे जो आर्टिकल 324 है जिसके तहत भारत में निर्वाचन होता है, निर्वाचन आयोग की के जो आयुक्त हैं उनका उन, उनका चयन सरकार करती है, कैबिनेट करती है और उस पर मुहर लगती है प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया की। रिकमेंडेशन सरकार की तरफ से जाता है। यानी आप कह सकते हैं कि प्रधानमंत्री जी जिसको चाहेंगे वो इलेक्शन कमिश्नर बनेगा। सच्चाई है, व्यवहारिक पक्ष यही है। तो ये हमारे संविधान में इतने सारे संशोधन होते हैं, फिर संशोधन इस बात पर क्यों नहीं होता है कि चुनाव आयुक्तों की नियुक्ति जो है सरकार की ओर से न की जाए, बल्कि ज्यादा इंडिपेंडेंट, ज्यादा ट्रांसपेरेंट और ज्यादा बेहतर ढंग से की जाए। मसलन उसमें प्रधानमंत्री हों, उसमें विपक्ष के नेता हों, उसमें चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया हों, उसमें और कोई रखा जा सकता है इंडिपेंडेंट किस्म का व्यक्ति। लेकिन सिर्फ अगर सरकार election commision की नियुक्ति करती है तो election commision के सरकारी संस्था बने बन जाने का खतरा उस पर हमेशा मौजूद रहेगा। महाराष्ट्र में जो उद्धव ठाकरे की अगुवाई वाला शिवसेना का संगठन है, उसने भी बहुत कड़े शब्दों में निर्वाचन आयोग की आलोचना की है कि उसने जो पिटीशन दिया था, जो ज्ञापन अनुरोध पत्र दिया था election commision को, वो न जाने कैसे दूसरे लोगों को मालूम पड़ गया और वो सिंबल से जुड़ा उनका जो चुनाव चिन्ह है, इसके अलावा पार्टी का नया नाम, क्योंकि फ्रीज कर लिया था election commision ने चुनाव चिन्ह और कहा था आप लोग अपनी अपनी पार्टी के नए नाम को लेकर आइए और नए सिंबल को लेकर आइए। इस पर जो शिवसेना का उद्धव ठाकरे ग्रुप है उसने जो सबमिशन दिया था, जो उसने सबमिट किया था ज्ञापन, ऐसा उसका दावा है कि वो लीक हो गया और इसीलिए जो शिंदे गुट है उसने भी उससे बिल्कुल मिलती जुलती नामावली और जो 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 अन्य जो चीज़ें हैं उनको पेश कर दी। तो ये कुल मिलाकर शिवसेना का जो इल्ज़ाम है, जो आरोप है, वह भी निर्वाचन आयोग के लिए बहुत मुश्किलात पैदा करने वाला है और अभी तक कोई साफ सफाई नहीं आई है, कोई ऐसा बयान नहीं आया है जिससे माना जाए कि इससे इससे निर्वाचन आयोग ने बिल्कुल अपने को एक तरह से निर्दोष साबित कर दिया है। उस पर अभी भी बहुत सारे दूसरी पॉलिटिकल पार्टीज भी शिवसेना का साथ दे रही हैं और बहुत सारे कमेंटेटर्स भी इस तरह की बात बोल रहे हैं। तो कुल मिलाकर ये एक बहुत ही दुखद प्रसंग है जो भारत के निर्वाचन आयोग को लेकर लगातार उठ रहा है। दूसरी जो हमारी आज न्यूज़ मंथन में दोस्तों खबर है और जिस खबर पर आमतौर पे अब चर्चा शुरू हो जाएगी इलेक्शन से जुड़ी, वो ये है कि हिमाचल चुनाव से ऐन पहले और हरियाणा के आदमपुर बाई इलेक्शन, हरियाणा का आदमपुर बाई इलेक्शन, संजोगवश वहां पंचायत चुनाव भी शुरू हो गए हैं, शुरू हो रहे हैं, प्रक्रिया शुरू हो गई है। उसके पहले जो ये आपके बहुत एक विवादास्पद बाबा है, डेरा सच्चा सौदा चीफ गुरमीत राम रहीम, ये 40 दिन के पैरोल पर फिर से रिहा हो रहे हैं। 40 दिन के इनका आदेश, पैरोल का इनका आदेश जो है जारी हो गया है। और आपको याद होगा कि पंजाब में जब चुनाव हुए थे इसी साल इसी साल, तब भी उनको रिहा किया गया था। उनको उस वक्त जहां तक याद आ रहा है फरवरी 2022 में 21 दिन के लिए पंजाब चुनाव से ऐन पहले उनकी रिहाई हुई थी। इसके पहले भी कई बार वो रिहा रिहा किए गए हैं। अब ये नहीं समझ में आता कि हीनियस क्राइम यानी नृशंस जो अपराध हैं उनके ये एक्यूज्ड नहीं कन्विक्ट हैं, और बार बार जब चुनाव आता है तो ये इनको पेरोल मिल जाती है, इनको कोई ना कोई तरीका इनके लिए खोज लिया जाता है और ये महाशय आकर अपनी गद्दी पर बैठ जाते हैं। फिर जितनी पॉलिटिकल पार्टीज हैं, जितने सियासी लोग हैं, सब लोग कहीं ना कहीं इनसे कनेक्ट अपने को करते हैं और माना यह जाता है कि पंजाब, हरियाणा और हिमाचल का भी कुछ हिस्सा, उसमें जो डेरों के ज़रिए लोगों को प्रभावित करने की इनकी कथित क्षमता है, उसका विभिन्न राजनीतिक जो खेमे हैं, वो इस्तेमाल करते हैं। तो क्या चुनाव आयोग की नज़र इस पर नहीं है? क्या हमारी जुडिशरी की इस पर नज़र नहीं है? क्या हमारे राजनीतिक दलों को इस पर चिंता नहीं है कि एक अपराधी जो साबित शुदा अपराधी है, एक्यूज नहीं है, कन्विक्ट है, उसका इस्तेमाल चुनाव में किया जा रहा है, खुलेआम किया जा रहा है, हर बार उसको चुनाव से ऐन पहले कोई ना कोई बहाना लेकर के पैरोल मिल जाती है। कमाल की बात है। लेकिन उमर खालिद जेएनयू के पढ़े लिखे एक पीएचडी स्कॉलर, सैफी जर्नलिस्ट और मानवाधिकार कार्यकर्ता गौतम नवलखा, अंतर्राष्ट्रीय स्तर के विद्वान और बाबा साहब भीमराव अंबेडकर के परिवार से जुड़े हुए आनंद तेलतुंबड़े, इन लोगों को किसी तरह की मरोवत नहीं, किसी तरह से किसी तरह की राहत नहीं जेल से। तो ये तो स्थिति अपने देश में क्राइम और पनिशमेंट की है और कैसे विभिन्न तरह के जेलों में बंद लोगों को रिहा किया जाता है, कैसे उनको समय पर छोड़ा जाता है, ये एक अजीब तरह का सिलसिला सामने दिखाई दे रहा है। और दोस्तों, एक खबर और जो बहुत महत्वपूर्ण आई है और वो ये है कि कल यानी 14 अक्टूबर को बॉम्बे हाई कोर्ट ने दिल्ली विश्वविद्यालय के पूर्व प्रोफेसर जी एन साई बाबा को और उनके सहित पांच अन्य लोगों को जो उन पर इल्जामात थे, जो उन पर आरोप लगे थे, उनसे बिल्कुल उनको निर्दोष साबित किया। और इसके बाद बॉम्बे हाई कोर्ट ने उनको बरी करने का, तत्काल तत्काल बरी करने का और जेल से छोड़ने का आदेश जारी किया। लेकिन बॉम्बे हाई कोर्ट के फैसले के बाद महाराष्ट्र सरकार ने कल ही रात को सुप्रीम कोर्ट से संपर्क किया। सुप्रीम कोर्ट ने स्टे देने से मना कर दिया। कल किसी भी तरह का बॉम्बे हाई कोर्ट के फैसले पर उसने स्टे नहीं दिया और उन्होंने कहा कि आप इसको आप प्रॉपरली आप अदालत में, कोर्ट में इस मामले को ले जाइए। फिर ये मामला आज 15 तारीख को यानी शनिवार को सुबह जस्टिस एम आर शाह और जस्टिस बेला एम त्रिवेदी की बेंच में गया और उस बेंच ने कहा कि मामले की पूरी सुनवाई के बाद उस बेंच ने कहा कि अभी साई बाबा और अन्य लोग जेल से बाहर नहीं निकलेंगे और उनके, उनको बॉम्बे हाई कोर्ट से जो निर्दोष साबित किया गया था, जो उनको छोड़ने का आदेश हुआ था, उसको रोक दिया गया।
सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई के दौरान साई बाबा की ओर से पेश सीनियर एडवोकेट आर बसंत ने कहा कि पूर्व प्रोफेसर आठ साल से जेल में बंद हैं, उनकी उम्र पचपन है और उनके शरीर का नब्बे फ़ीसदी हिस्सा काम नहीं करता। साई बाबा व्हील चेयर पर चलते हैं, इसलिए उन्हें अब जेल में नहीं रखा जाए। पर कोर्ट ने उनके आर्गुमेंट को मानने से इनकार कर दिया और इस तरह 14 अक्टूबर को बॉम्बे हाई कोर्ट की जो नागपुर बेंच का जो फैसला है साई बाबा और अन्य लोगों को बरी करने का, उसको स्थगित कर दिया गया। साई बाबा के बरी होने के बाद महाराष्ट्र सरकार की ओर से काफ़ी कोशिश की गई थी कि कैसे उनको, उनकी रिहाई न हो सके। उसमें महाराष्ट्र सरकार को आज एक तरह से सफलता मिली और अब देखना है कि इस पर फिर आगे क्या होता है। और मैं समझता हूँ कि मानवाधिकार और लोकतंत्रवादी जो शक्तियाँ भारत की हैं, उनके लिए ये एक बहुत ही पहले तो महाराष्ट्र की जो अदालत है, बॉम्बे हाई कोर्ट जो है, उससे अच्छी खबर मिली थी और ये एक निराशा की खबर है, इसमें कोई दो राय नहीं। और दोस्तों चलते चलते बिल्कुल आखिर में कि जो हंगर यानी भूख, उसका हर साल एक ग्लोबल इंडेक्स जारी होता है, जिसको बोलते हैं ग्लोबल हंगर इंडेक्स, यानी भूख का वैश्विक सूचकांक। इस साल यह आज ही जारी हुआ है और अपना भारत ग्लोबल हंगर इंडेक्स में और नीचे गिर गया। हमारा हाल नेपाल, श्रीलंका, पाकिस्तान और बांग्लादेश से भी बुरा है। भूख से बेहाल दुनिया के 123 देशों में भारत का नंबर 107वां है, पहले 101वां था, यानी हमारी हालत पहले से और खराब हुई है। सिर्फ हमारे देश के बड़े कारपोरेट घराने और सत्ताधारियों की चांदी है। सांत्वना के तौर पे कुछ राहत हमारे व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी वालों को जरूर मिली, मिलती रहती होगी, जो समझते हैं कि भारत पूरी दुनिया में धाक जमा चुका है और विश्व गुरु बन चुका है। लेकिन भूख के वैश्विक सूचकांक में सोचिए भारत कितनी बुरी स्थिति में है कि हमारे आसपास जितने छोटे देश हैं, मझोले देश हैं, हम उनसे भी बुरी हालत में हैं। तो ये रहा न्यूज़ मंथन का आज का हमारा प्रेजेंटेशन। नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल।